महाकटबंदन सरकार में एक और पखेडा सुरू हो गया इस बार मामला राजस विभायक से जुड़ा है दोस्तों दरसल 30 जून 2023 को राजस वे वो भुमिस्तार विभायक के मंत्री आलूक मेहता की ओर से 480 अधिकारियों के ट्रांसबर पोस्टिंग की लिश्ट जारी करती जाती हैं और पोस्टिंग कर जयती है स्यम्ट 30 किमार क्यादेश के बाद इस एक जटके में रद कर दिया गया ते सुन किरास Фियो राजस पर अधिकारी चक्पंदी पर अधिकारीयों की महाड़ी पैमाने पर ट्रांस्पर पोस्टिंग हुई थी और महीं पताया जारा है कि इसमें बड़े पैमाने पर खेल हुआ था खबरों की माने तो CEO के ट्रांसफर और पोस्टिंग में बड़े अस्तर पर गरवड़ी की गई थी राजश्व वुमि सुदार विवाग की तलब से इस संबंद में एक अधिसुचना जाड़ी कर दी गई जाड़ी अधिसुचना के नुसार अगर मात की जाए तो दोस्तों बतातें कि बिहार राजश्व सेवा के राजश्व अधिकारियों और समक्ष बद तथा अंचल अधिकारियों जाएक बंदोवस्त प्रभाव से रध कर दिया जाता है बतातें दोस्तों कि राजश्व वुमि सुदार विभाग के आटजेडी कोटे में के मंत्री है और इस बिभाग में के मंत्री जो है वो आलोग में एता है डेप्रिश्यम तेजश्व वियादों के काफी कर भी बताया जाते है अचानक सभी ट्रांसफर पोस्टिंग आदेश को निरस्त जो है किये जाने किसे कई सवाल खड़े हो रहे है वहीं बताया जा रहा है कि सिक्षा विभाग के बाद अब राजस वा बुमिर सुदार विभाग में बखेरा शुरू हो गया है समभव है कि इस मुते पर जेडी वो और आर्जेडी के निता आमने सामने भी आ जाए जिया दोस्तों अब जेडी वो और आर्जेडी के जो निता है वो आमने सामने भी आ जकते हैं लगतार नितीश कुमार आरजेडी कोटे के मंतरी पिछला बार भी सिक्षा विभाग के तरफ से ट्रांसफर पोश्टी का खेल किया गया था उसको भी बिहार के मुख्या मुख्या मंतरी दिश्कुमार ने रोक दिया था एक बार फिर जब राजस वह भुमिस उधार पे कर रहा है कि वह गलत कर रहा है विभाग किसी और का थेल को यौर कर रहा है यह तमाम बातें अदर खाने में चल रही है खर इस तरीके का तमाम अपडेट्स के लिए आप NBC 24 पर बने रहें लगतार जो भी अपडेट होगा आपको जाब तक जरूर पहुंचाएंगे विडियो सब्सक्राइब करें अंतक बने रहने के लिए आप तमाम दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया